एक खूबसूरत जंगल में छोटु नाम का एक प्यारा सा भालू रहता था। छोटु बहुत ही जिग्यासू और ज्यान प्राप्ति का इच्छुक था। वह हमेशा जंगल के बारे में अपने आसपास की दुनिया के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता था। एक दिन छोटु अपने घर से बाहर निकला और जंगल में घूमने लगा। उसने एक बूढे हिरन को देखा जो आराम से पेड़ के नीचे बैठा था। छोटु बूडे हिरन के पास गया और उसे विनम्रता से जुक कर कहा। नमस्ते मैं छोटु हूँ क्या आप मुझे जंगल के बारे में कुछ बता सकते हैं। बूरा हिरन मुस्कुराया और बोला, बेशक, छोटु, जंगल एक बहुत ही रहस्यमई और ज्ञान से भरा हुआ स्थान है, यहां हर चीज का अपना महत्व है। छोटु ध्यान से सुन रहा था। बूरा हिरन ने उसे जंगल के विभिन पेड पौधों और जानवरों के बारे में बताया। उसने उसे बताया कि कैसे जंगल सभी जीवों के लिए एक घर है और हमें इसकी रक्षा करना चाहिए। छोटु ने बूढे हिरन से बहुत कुछ सीखा। वह जंगल को एक नए नजरिये से देखने लगा। वह समझ गया कि जंगल केवल पेड पौधों का समूह नहीं है बलकि यह एक जीवित प्राणी है जिसकी अपनी कहानी और अपना ज्यान है। छोटु ने अपनी यात्रा जारी रखी और जंगल के विभिन्न प्राणियों से मिला। उसने एक बुद्धिमान उल्लू से सीखा कि कैसे धैर्य और समझदारी से जीवन के कठिन परिस्थितियों का सामना करना चाहिए। उसने एक मजबूत हाथी से सीखा कि कैसे अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए द्रढ रहना चाहिए। छोटु के ज्यान बर्धक सफर में हर मुलाकात उसे जीवन का एक नया सबक सिखाती थी। वह जंगल के बारे में, खुद के बारे में और जीवन के बारे में बहुत कुछ सीख रहा था। कुछ सालों बाद छोटु एक बड़ा और समझदार भालू बन गया। वह जंगल के सभी जीवों का सम्मान करता था और उनकी रक्षा करता था। वह जंगल के ज्यान को अगली पीड़ी तक पहुँचाना चाहता था इसलिए वह जंगल के छोटे जानवरों को जंगल के बारे में सिखाने लगा छोटू की कहानी हमें यह बताती है कि हम सभी ज्यान प्राप्त करने के लिए एक यात्रा पर है जंगल हमारे चारों ओर है और यह हमें बहुत कुछ सिखा सकता है हमें बस ध्यान से सुनने और सीखने की इच्छा रखने की आवश्यक्ता है